हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? हमारी आज की कहानी का नाम है विधवा। मेहंदी की रस्म शुरू होने वाली है और शामली की नज़र अपनी इकलौती भाभी को ढूंढ रही हैं। उसने अपनी दोस्त को माँ को बुलाने भेजा। अपर्णा जी ने आते ही पूछा, तुमने अभी तक मेहंदी लगवानी शुरू नहीं की? नहीं माँ, मैं भाभी की राह देख रही थी, वो आते ही हम दोनों के हाथ में मेहंदी रचाएंगे। अपर्णा जी ने शामली को एक तरफ खींचते हुए कहा, पागल हो गई है क्या? मैंने ही उसे दो दिन तक कमरे से बाहर निकलने को मना किया है। तुम्हारी विदाई के बाद अपने कमरे से बाहर निकलेगी, उसकी मनहूस छाया भी तुम्हारे पर पड़ना नहीं चाहिए, विधवा जो ठहरी। शामली का भाई पुष्पेंद्र और भाभी दीक्षा दोनों एक दूसरे को कॉलेज से पहचानते थे और दोनों की नौकरी भी एक ही जगह होने की वजह से दोनों के बीच प्यार हुआ। पर पुष्पेंद्र पहले शामली की शादी करना चाहता था, क्योंकि वह मध्यम वर्गीय परिवार से ताल्लुक़ रखता है और उस पर पिताजी का साया भी नहीं है। तो पुष्पेंद्र को लगता है कि अगर शामली की शादी पहले हो जाए तो वह अपनी शादी साधारण तरीके से मंदिर में जाकर कर लेगा। दीक्षा ने पुष्पेंद्र का साथ निभाने का वादा किया था, तो वो पुष्पेंद्र के हर फैसले से खुश थी। पुष्पेंद्र को पंद्रह दिन से बुखार आ रहा है और उसका शरीर भी गल रहा है। रिपोर्ट करवाने पर पता चला कि उसको ब्लड कैंसर है और वो चंद दिनों का मेहमान है। दीक्षा को जब यह बात पता चली तो उसने पहले पुष्पेंद्र से शादी करने का फैसला लिया। पुष्पेंद्र और बाकी घर के सदस्यों के मना करने के बावजूद भी दीक्षा ने पुष्पेंद्र से शादी करने का फैसला बदला नहीं और साधारण तरीके से पुष्पेंद्र जैसा चाहता था वैसे ही दीक्षा ने पुष्पेंद्र से शादी की। शादी के बाद दीक्षा ने अपना सब कुछ दांव पर लगाकर पुष्पेंद्र को बचाने की कोशिश की, पर उसकी कोशिश नाकाम रही और पुष्पेंद्र दस दिन बाद दीक्षा को अलविदा कह गया। अब दीक्षा का जीना हराम कर दिया दुनिया वालों ने और उसके साथ उसकी सास ने। पर इस बीच शामली अपनी भाभी की ढाल बनकर खड़ी रही। शामली ने दीक्षा को बहुत करीब से देखा था। पुष्पेंद्र के गम में तड़पते हुए दीक्षा की सास अपर्णा जी जब तानों से उसका दिल छलनी कर देती तो उस पर मरहम लगाने का काम शामली करती। अभी पुष्पेंद्र के गम से उबरी भी नहीं थी दीक्षा और उसे ऑफिस जाने का फरमान जारी कर दिया। साथ में घर का सारा काम भी। अपर्णा जी उसे चैन से दो निवाले भी खाने नहीं देती हैं और पूरी तनख्वाह अपने पास रख लेती हैं। पर अपने प्यार पुष्पेंद्र की माँ को वो कुछ नहीं बोलती है, क्योंकि वह प्यार करती है पुष्पेंद्र को और उससे जुड़ी हुई हर चीज़ को, जिसमें अपर्णा जी भी शामिल हैं। दीक्षा नहीं चाहती है कि वो कुछ ऐसा करे कि जिसे पुष्पेंद्र की आत्मा को दुख पहुँचे, इसलिए वह चुपचाप अपर्णा जी को सहती जा रही है और आज भी वही कारण था और वो कमरे में बंद हो गई थी। शामली अपनी मेहंदी की रस्म में दीक्षा का इंतजार कर रही है और अपर्णा जी ने जब बताया कि दीक्षा को मैंने आने से मना किया है, इतना सुनते ही शामली को अपनी माँ पर गुस्सा आया और वो जोर से चिल्लाई, फिर माँ आप और बुआ जी को भी कमरे में बंद रहना चाहिए।
और माँ, आप एक बात भूल गई शायद, भाभी को भी मालूम था कि भैया को कैंसर है और वो चंद दिनों के मेहमान हैं, फिर भी अपने प्यार की खातिर सबके मना करने के बावजूद भी भैया से शादी की। मनहूस वो नहीं हम हैं। और एक बात और बता दूं, मैंने भैया से वादा किया है कि मैं उनके सुख दुख में बराबर भागीदार रहूंगी और मेरी शादी की हर रस्म वह भैया बनकर निभाएंगी। अगर आप सबको ऐतराज़ है तो आप सब शादी में शामिल मत होइए, पर मैं यह शादी अपनी भाभी के बगैर नहीं करूंगी। इतना कहकर आंखों में आंसू लिए शामली दौड़ पड़ी अपनी भाभी से मिलने, जो उसे उसके भैया की तरह प्यार करती हैं। अपर्णा जी को अपनी गलती समझ में आ गई थी। उन्होंने कमरे में जाकर दीक्षा के सर पर ममता भरा हाथ सहलाया और कहा, बेटा मुझे माफ़ कर देना। मैं तो भूल ही गई थी कि तुमने मेरे बेटे की जगह ले ली है। तुम मेरी बहू नहीं पर बेटा हो। इतना सुनते ही दीक्षा अपर्णा जी के गले लग गई। दीक्षा ने शामली की शादी में भाई की रस्म खुशी खुशी निभाई और अपनी लाडली ननद को आंखों में आंसू लिए डोली में बिठाया। आशा करती हूँ दोस्तों आपको हमारी कहानी ज़रूर अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।